नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Lokendra Mishra और आप सबका स्वागत है इस वीडियो में। यूपी ट्रिपल एससी ने पीईटी 2023 के माध्यम से एक नई वैकेंसी निकाली है जो कि ग्राम पंचायत अधिकारी वाली वैकेंसी है और लगभग चौदह सौ अड़सठ पोस्ट आए हैं। तो उसके बारे में हम बात करते हैं कि फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या है और क्या-क्या चीज़ें हैं उसके बारे में डिटेल डिस्कशन करते हैं इस नोटिफिकेशन के माध्यम से। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं ग्राम पंचायत अधिकारी की परीक्षा है और 16 मई 2023 को विज्ञापन प्रकाशित हो गया है। ऑनलाइन आवेदन और शुल्क जमा कब होगा, ये 23 मई से शुरू होगा। आखिरी तिथि जो होगी ऑनलाइन आवेदन करने की और फीस जमा करने की, वो रहेगी 12 जून 2023 और संशोधन वगैरह आप 19 जून तक कर सकते हैं। अब इसके बारे में बात करते हैं कि पहली बात की आपको ये पता होना चाहिए कि ये वैकेंसी सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है जिन्होंने यूपी ट्रिपल एससी के द्वारा आयोजित पीईटी की परीक्षा, जो प्रारंभिक अर्हता परीक्षा है, वो दी हुई है। अब उसके लिए बाद में ये लोग फॉर्म भरने के बाद आपको भी पता है, जैसे कि लेखपाल में हुआ था या फिर एएनएम वाले में हुआ था, ये लोग कट ऑफ जारी करेंगे और चूंकि पोस्ट कम है तो कट ऑफ भी इसकी हाई जानी चाहिए, हाई जाएगी। ऐसा ही हुआ है अभी तक और बात चल रही है, मतलब लोगों ने कहा है, बच्चों ने, स्टूडेंट्स ने, सबने कहा भी है, ट्विटर पे कैंपेन भी चला था कि एक कॉमन कट ऑफ दिया जाए, मगर नहीं मिल पाया अभी तक। तो तो आप देख सकते हैं कि पेट 2022 में जो लोग सम्मिलित हुए हैं वही लोग करेंगे और इसकी शॉर्टलिस्टिंग की जाएगी। इसके बारे में कुछ विशेष बातें, जैसे आवेदन कैसे भरना है आपको, तो U P triple S C dot G O V dot in पर आप जाएंगे, वहाँ पे आप जो आवेदन निकला होगा वहाँ पे आप उसको फॉर्म को अपने फिल कर सकते हैं। उसके बाद से वही बेसिक चीज़ें हैं कि आपको अपनी पर्सनल डिटेल देनी पड़ेंगी ओटीपी के माध्यम से, फिर ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे, ओटीपी आएगा, ईमेल पे ओटीपी आएगा, वेरीफाई करेंगे आप उसको। उसके बाद से अपने फ़ोटो साइन वगैरह जो भी है वो अपलोड कर देंगे। ये सब तो आपको बेसिक बातें पता ही होंगी, उसके में ज़्यादा नहीं जाते हैं। फीस वगैरह की वही बात है जैसे कि पुराने पेपर्स में हुआ है, तो पच्चीस रुपये ही लगता है पहले तो फीस, उसके बाद से बाद में जब एडमिट कार्ड का समय आएगा तो आपसे अधिक फीस ली जाएगी, वही जो सौ रुपये या एक सौ पच्चीस रुपये ली जाती है वो बात की बात है। फॉर्म का प्रिंट आउट आपको निकाल लेना है, ये सारी बातें आपको पता है। अब देखिए जो ये पद निकला है वो पद क्या है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो ग्राम पंचायत अधिकारी का ये पद है और ये स्थायी पद है, ये भी आपको मान के चलना है। और यहाँ आप देखिए कि ग्राम पंचायत अधिकारी की जो कुल पद है वो आपको है चौदह सौ अड़सठ पद, लेकिन जब हम बात करें जनरल की तो एट फोर्टी नाइन, एससी की बात करें तो तीन सौ छप्पन है, एसटी की बात करें तो ये सात पोस्ट है, ओबीसी के लिए एक सौ उनतालीस और ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ सत्रह पोस्ट है, कुल मिलाकर ये पोस्ट है। उसके बाद से जो और आरक्षण दिया जाता है क्षैतिज श्रेणी में, वो जो दिव्यांग के लिए दिया जाता है वो अलग से आरक्षण की लिस्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब जो सबसे महत्वपूर्ण बात है वो ये है कि इस पद के लिए अर्हता क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहली बात आपको याद रखना है कि 2016 वाली नियमावली के माध्यम से ही होगा, तो इंटरमीडिएट की परीक्षा या उसके समकक्ष मान्यता की कोई परीक्षा होनी चाहिए कंपलसरी, और उसके साथ-साथ नील्ट के साथ, जो N I E L I T होता है, जिसको नील्ट भी हम बोलते हैं, वहाँ से कंप्यूटर में ट्रिपल सी का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए। और ये अधिमानी अर्हता है, मतलब अगर आपने कहीं प्रादेशिक सेना में नौकरी की हो या फिर आपके पास एनसीसी का बी सर्टिफिकेट हो, ग्रामीण पृष्ठभूमि हो, तो इन लोगों को दी जाएगी थोड़ी सी वरीयता। 18 वर्ष की आयु से लेकर 24 वर्ष की आयु तक के लोग भर सकते हैं। चयन का आधार क्या होगा, तो केवल लिखित परीक्षा होगी, जो लिखित परीक्षा आपकी मुख्य परीक्षा ली जाएगी उसी के आधार पर चयन होगा। इसके बारे में अब हम बात करते हैं कि इसका SYLLABUS क्या होगा, तो SYLLABUS के बारे में यथा समय ये लोग सूचित करेंगे। मतलब इस NOTIFICATION में इन्होंने SYLLABUS के बारे में नहीं बताया है, SYLLABUS क्या है क्या नहीं है वो आपको बाद में बताई जाएगी। फिलहाल अगर आप पुराना SYLLABUS मान के चलें, जो पुरानी VDO की वैकेंसी आई थी 2018 वाली, तो उसके हिसाब से तो आपको पता ही है कि बेसिक जो SYLLABUS है वो रीजनिंग का है और एक जीके जीएस का एक पेपर होगा, 50 नंबर का जीके आता था, 50 नंबर की रीजनिंग आती थी और 50 नंबर का हिंदी आता था। तो ये 150 नंबर के पेपर अब तक होते आए हैं और एक बटा दो की नेगेटिव मार्किंग भी होती थी, वो आपको पता है बेसिकली जो 2018 की वैकेंसी थी। अब इसमें क्या होगा, पेपर मतलब SYLLABUS कैसा होगा, इसके बारे में कोई जानकारी अभी नहीं दी गई है और ये बाद में देंगे ये लोग, पहले तो फॉर्म भरने के लिए आया है। पोस्ट कम है इसलिए कट ऑफ जो होगी, पेट की जो शॉर्ट लिस्टिंग वाली कट ऑफ होगी वो हाई जा सकती है, ये तो आप सबको पता ही होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।